दोस्तों, शाम के समय खाएँ चाय के साथ पकौड़े आलू वाले तो इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने ये प्याज और आलू को हमने काट लिया है। और आलू को दोस्तों हमने देखिए लंबे लंबे स्लाइस में काटा हुआ है, पतला पतला जो कि है, जैसा कि फ्रेंच फ्राइज़ बनाते हैं उसी शेप में हमने काटा है। तो लंबे लंबे प्याज भी काट लिए और लंबे लंबे आलू काट लिए। इसको अच्छी तरीके से धुल करके दोस्तों अब एक निकाल करके अलग से बाउल में रख देंगे। इसको अच्छे से इसका पानी अच्छे से निचोड़ लेंगे। तो दोस्तों हमने पानी अच्छे से निचोड़ लिया है। और दोस्तों इसमें हल्की सी नमी आपको रखनी है, नहीं तो आपके पकौड़े बहुत टेस्टी नहीं बनेंगे। तो थोड़ा पानी इसका छोड़िएगा, पूरी तरह से निचोड़िएगा मत। तो दोस्तों अभी हमारा देखिए हमने अपना साइड में रख दिया। अब इसमें गया हल्दी हल्दी पाउडर हमने ज़रा सा डाल दिया है। और दोस्तों अब इसमें जाएगा अपना नमक। पहले हम इसमें डाल देंगे घर की पिसी हुई लाल मिर्ची पाउडर। और दोस्तों अब इसमें डालेंगे हम ये घर का हल्का पिसा हुआ गरम सब्जी मसाला, जो कि इससे टेस्ट थोड़ा सा बढ़ जाता है, इसमें स्मूथनेस आ अच्छी लगने लगता है। और ये गया नमक स्वादानुसार, हमने नमक भी डाल दिया है इसमें दोस्तों। अब इसमें गया बेसन, कम से कम दो से तीन चम्मच आपको इसमें बेसन डालना, बहुत ज़्यादा बेसन भी नहीं डालना है दोस्तों। तो हमारे आलू और प्याज के पकौड़े में जो इंग्रेडिएंट डलने थे वो डल गए। अब इसको हम अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों इसमें पानी हम ऐड नहीं करेंगे बिल्कुल से अपने आलू प्याज के पकौड़े में। और इधर हमने कढ़ाई भी गर्म होने के लिए रख दी है। और इधर हम इसको पहले ऑयल डाल देते हैं इसमें, तब तक हमारा जो है, अब दोस्तों ये भी हम अपना जो आलू का पकौड़ा है वो भी हम सरसों के तेल में बनाते हैं, रिफाइन में नहीं बनाते। तो ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया हमारा घर का निकाला पिराया हुआ तेल कितना बढ़िया शुद्ध दिख रहा है। अब दोस्तों हम अपने पकौड़े की तैयारी करते हैं। तो हम अब पहले पकौड़े में जितना भी इंग्रेडिएंट डाले हैं, बेसन डाले हैं, ये सब इनके एक साथ बढ़िया से इसको मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों हमने आपको जैसे पहले ही बताया, पानी पूरा मत निचोड़िएगा, हल्का सा नमी रखिएगा, जिससे कि आपका जो पकौड़ा है, आलू प्याज का पकौड़ा, वो बहुत टेस्टी, यम्मी और क्रंची बनेगा। और अगर आप पूरी तरह इसका पानी निकाल देंगे तो आपका पकौड़ा क्रंची और टेस्टी नहीं बनेगा दोस्तों। तो दोस्तों इसको बढ़िया तरीके से हमको मिक्स कर लेना है अपने आलू प्याज को सारे इंग्रेडिएंट के साथ। और दोस्तों बहुत ही सिंपल है। और शाम का टाइम है तो हमें चाय पीना था, तो ये हुआ कि भाई आलू प्याज के पकौड़े बन जाएं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगना है और बन भी जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा देखिए हमने मिक्स करके तैयार कर लिया है अपना। अब इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है, देख रहे हैं इसमें झाग दिखने लगा है। तो अब हम एक एक करके अपने जो है आलू प्याज के पकौड़े तेल में डालते हैं।
तो ये दोस्तों हमारा गरम गरम तेल में डलना शुरू हुआ। और ये दोस्तों देखिए जो आपको झाग दिख रहा है हमारे तेल में, ये शुद्ध सरसों का तेल है, जो कि हमने सरसों खरीद रखा था और उसको घर में जब भी जितनी ज़रूरत होती है उस हिसाब से हम इसका तेल निकलवा लेते हैं, पिरवा, पिराई करा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा जो पकौड़ा है वो पूरी तरह से तेल के अंदर डूब चुका है, नहा चुका है और उसके अंदर पक रहा है दोस्तों। ये देखिए कितना ज़बरदस्त दिख रहा है। आपको एक भी पकौड़े बाहर नहीं दिख रहे हैं, सारे तेल के अंदर नहाए हुए दिख रहे हैं। तो दोस्तों शुद्ध चीज़ों का यही सब फ़ायदा होता है कि आपको बढ़िया चीज़ मिल जाता है, हेल्दी हो जाता है। तो अभी हम दूसरे साइड अपने पकौड़े को पलट देंगे। ये देखिए दोस्तों हमने पकड़ दिया, एक साइड तो हो चुका है, तो दूसरे टाइप दूसरे तरफ भी हम इसको पलट दिए और इसको हल्का क्रंची होने तक दोस्तों हम इसको डीप फ्राई करेंगे बढ़िया से। अब फाइनली हमारा पक चुका है आलू प्याज का पकौड़ा। तो अब इसको हम इसको अच्छे तरीके से छान लेते हैं तेल में से, ताकि तेल एक्सेस तेल नीचे रह जाए और हमारा ब्रेड पकौड़ा हमारे पास आ जाए। तो दोस्तों ये देखिए बेहतरीन हमारा ब्रेड पकौड़ा शाम का चाय के साथ, नाश्ते के साथ ये हमारा तैयार हो चुका है। हमारा ब्रेड पकौड़ा रेडी हो चुका है। अब चाय के साथ हम जा रहे हैं एंजॉय करने। तब तक के लिए सबके राधे राधे दोस्त।